है लो जी कैसे हैं फ्रेंड्स आसा करती हूं बढ़ी आउंगे स्वास्थ होंगे स्वागत है आपका चले चलते हैं वीडियो की तरफ आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी अगर आपके चेहरे पर अंडराईज के असपास कालापन हैं डाक सर्कल है आकों के नीचे काल नेस है उसे आप कैसे दूर कर सकते हैं और वो भी घर पर ही एक छोटा सा असरदायर उपाई करके आपके डाक सरकल केवल साथ दिन में गायब हो जाएंगे फ्रेंड्स बस आपको ये पैक रोजा न लगाना होगा बहुत ही अच्छा है और सस्ता है गरे लूपाई है तो ये कोफी इसमें क्या करेगी अब मैं बताती हूँ इसमें जो कैफीन है न वो बहुत चमतकारी परबाव लाएगा आपके काले घेरो पर ये आपकी रक्त दम्यों को संकुचित करके ब्लेड सर्कुलेशन में सुधार लाएगा और कोफी में पराकरतिक ब्लीचिंग जैसे गुण भी होते हैं जो आखों की सूजन को कम करके उन्हें ठीक करने में अल्प करते हैं और जिससे इसकी साप गोरी रहली लगती है और अब मैं इसके बाद इसमें नीम्बो लूँगी एक चमच नीम्बो का रस इसमें एड करूंगी फ्रेंड्स आज थोड़ा तब करते हैं आखों के नीचे पड़े कालेगेरे को कालेपन को ब्राइट बनाने में अल्प करते हैं आखों के आसपास की जूरियो को खतम करता है और शूजन या नेके पपिनेस को भी कम करता है और फ्रेंट्स निम्बू में बहतरीन skin bleaching properties भी होती है antiseptic गुन भी होते है जो आँखों के नीचे पड़े dark circle को खतम करने में बहुत जदा help करते हैं और फ्रेंट्स निम्बू इसकिन पर इसकिन को lighten करता है इसकिन को white and bright बनाने में help करता है तो निम्बू भी आपके dark circle के लिए बहुत जदे गुनकारी होगा इसमें मिलकर अब मैं इसमें थोड़ा सा shade add करूँगी एक चमस shade add करूँगी फ्रेंट्स दो तीन दिनों से infection हो रखा है मुझे गले में और बुखार आ रहा है तो इसलिए थोड़ा सा adjust कर लेना थोड़ा उपर नीचे हो जाई तो अब जल्ले मैं बताती हूँ इसमें साइद क्या क्या benefit देगा आपको फ्रेंट्स साइद क्या करता है कि इसमें होते हैं इंटियोक्षिडेंट एंटिभलमेट्री एंटिफंगल जैसे अच्छे अच्छे पोशक्तत्व होते हैं जो आँखों के नीचे पड़े डाक पिंग्मेंट को हलका करके skin को मोस्ट्राइज करते हैं इसकिन को पोशक देकर skin को healthy बनाते हैं आँखों के नीचे पड़े डाक सरकल को खतम करने में हल्प करते हैं और collagen के उत्पादन को बढ़ा कर बढ़ती उम्र के लक्षनों को खतम करते हैं जैसे के आँखों के आसपास काले घीरे होगे आँखों के नीचे सूजन होगी पफिनेस होगी या जूरियां या इन सब को खतम करने में सायद बहुत हल्प करेगा इसमें मिलकर अब मैं इसे अच्छी तरह से mix कर लूगी ताकि इसमें कोई भी गांट ना रहे कोई बच्ची से तरह से यह बिलकुली smooth सा paste बन करते यार होगा हमारा फ्रेंट्स डाक सरकल क्यों होते हैं इसके भी कहीं कारण होते हैं जैसे तनाव में रहना खाने पीने में पूरा पोशन ना लेना अच्छी नीद ना आना पाने कम पीना परदूशन या फिर ज़्यादा लैप्टोप या फोन वगरा या कंप्यूटर वगरा यूज करना य यह सब कारण होते हैं डाक सरकल पढ़ने के आप इनमें सुधार करिये और कुछ हमारी हैं रेमिडी यूज करिये आज की रेमिडी बहुत अच्छी है आप इसका इसका इस्तिमाल करके देखिए एक बार आपके डाक सरकल ऐसी गायब हो जाएंगे जैसे कभी थे ही नहीं ब पड़ेवे कालेगीरों को इस पैक से बिल्कुल 100% ठीक हो जाना है अब देखिए मैं इसे मिक्स करके एक डबी में डाल लूगी आप इसे 4-5 दिन का बना कर एक बार रख लीजिए और रोज इसे डेली लगाईए फ्रेंस इस पैक से 100% में गारंति लेज दी हूँ कि आपक इसे डेली लगाएंगे ना तो इसके बाद बस एक ध्यान रखेगा कि इसके बाद कोई भी साबुन्या फिस्वस मत लगाईएगा अपने चाहरे पर अपनी आखों के असपास और फ्रेंट्स ये ओल स्किन टाइप है आप इसे 3-4 दिन का बना कर फ्रेंज में रख सकते हैं और इसे डेली लगाना है आपको आखों के नीचे कम से कम एक मिनट तक अच्छे से मसाज करने से लगा कर और फिर छोड़ देना है दस मिनट के लिए और दस मिनट के बाद अपना चहरा दो लेना है विश्वस मानिये इससे बहुत जल्दी आपके डाक सरकल रिमू होंगे फ्रेंड्स बहुत अच्छा बैतनी फार्मूला है डाक सर का लटाने का तो आप इससे जू इस्तिमाल करिए वीडियो अच्छी लेगे तो लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करे थेंक्यू सो मच